हेलो बच्चों, welcome to online video classes. आज हम पढ़ेंगे दशमः पाठ आज़ाद चंद्रशेखर। चंद्रशेखर आज़ाद के बारे में आप सभी जानते हैं, वह स्वतंत्रता सेनानी थे। आज इसी के विषय में हम ये चैप्टर पढ़ेंगे। आचार्य कक्षायां शिक्षयति, आचार्य कक्षा में शिक्षा दे रहे हैं। आचार्य बोल रहे हैं, भो रमे, हे रमा, श्वः कः दिनांकः अस्ति? कल, श्वः मतलब आने वाला कल, कल कौन सी दिनांक है? रमा बता रही हैं फिर, श्वः जुलाई मासस्य त्रयोविंशति दिनांकः अस्ति। कल जुलाई महीने की तेईस दिनांक है। आचार्य बोलते हैं फिर, जुलाई मासस्य त्रयोविंशति दिनांकः किमर्थं प्रसिद्धः? जुलाई महीने की तेईस दिनांक किस लिए, किमर्थः मतलब किस लिए प्रसिद्ध है? प्रिया, अस्मिन् एव दिनांके आज़ाद चंद्रशेखरस्य जयन्त्याः उत्सवः आयोज्यते। इस दिनांक में ही आज़ाद चंद्रशेखर की जयंती का उत्सव हम मनाते हैं। आचार्य बोलते हैं फिर, चंद्रशेखरस्य जन्म कस्मिन् ख्रीष्टाब्दे अभवत्? चंद्रशेखर का जन्म किस शताब्दी में हुआ? तो विभु बता रहे हैं फिर, चंद्रशेखरस्य जन्म 1906 सिक्स ख्रीष्टाब्दे अभवत्। चंद्रशेखर का जन्म 1906 शताब्दी में हुआ। आचार्य बोलते हैं, सम्यक उक्त भवता। भवता मतलब आपने, सम्यक मतलब ठीक कहा। रमा बोलती हैं फिर, भो आचार्य, चंद्रशेखर से जन्म कुत्र अभवत्? हे आचार्य, चंद्रशेखर का जन्म कहाँ हुआ? कुत्र मतलब कहाँ। आचार्य, चंद्रशेखरस्य जन्म मध्य प्रदेशे अलीराजपुर मंडला अंतर्गते भावरा नामक ग्रामे अभवत्। चंद्रशेखर का जन्म मध्य प्रदेश में अलीराजपुर मंडल के अंतर्गत भावरा नामक गांव में हुआ। प्रिया, भो आचार्य, कौ तस्य पितरो? हे आचार्य, उनके माता पिता कौन थे? आचार्य बता रहे हैं फिर, सीताराम तिवारी तस्य पिता, सीताराम तिवारी उनकी उनके पिता थे और जगरानी देवी च तस्य माता आसीत, जगरानी देवी उनकी माता थी। विभु पूछता है फिर, तस्य अध्ययनम कुत्र अभवत्? उनका अध्ययन कहाँ हुआ? आचार्य बता रहे हैं, वाराणस्या एकस्मिन् संस्कृत विद्यालय, वाराणसी के किसी संस्कृत विद्यालय में तस्य अध्ययनम जातः, उनका अध्ययन हुआ। स संस्कृतम अधीतवान, वह संस्कृत से बहुत स्नेह करते थे।
सा आश्चर्यम सर्वे अहो, सभी आश्चर्य से सबने पूछा, एषः संस्कृतम अधीतवान, वह संस्कृत उनको प्रिय था। तो पीयूष कहते हैं फिर, तत् सह किम अकरोत्, उसके बाद उन्होंने क्या किया? आचार्य बताते हैं, वाराणस्याम संस्कृत विद्यालय अध्ययनम कुर्वन्, वाराणसी में संस्कृत विद्यालय में अध्ययन करते हुए एवं पंचदश वर्षीय पंद्रह दिन वर्ष में ही चंद्रशेखर स्वतंत्रता आंदोलने प्राविशत, स्वतंत्रता आंदोलन में प्रवेश कर गए। आंग्ले स्वाधीनता आंदोलनकारिणाम, अंग्रेजों द्वारा स्वाधीनता आंदोलनकारियों का जब दमन काले, जब दमन काल चल रहा था, जब अंग्रेज द्वारा स्वाधीनता आंदोलनकारी क्रांतिकारी जो थे उनका दमन काल मतलब उनको दमान दबाने के लिए जब वह समय चल रहा था, तब उन्होंने सह पाषाण खंडेन, तब उन्होंने पत्थर के एक टुकड़े से एकम रक्षकम प्राहर्त, एक अंगरक्षक जो द्वारपाल होता है उसको प्रहार करा, उसको मारा था। रमा तत् किम अभवत, उसके बाद क्या हुआ? तो आचार्य बताते हैं, तत्प्रहरी तम निग्रह निग्रह न्यायालय प्रस्तुतवान, तब उस प्रहरी ने, द्वारपाल ने उनको निग्रह मतलब पकड़ करके न्यायालय में प्रस्तुत किया। प्रिया, न्यायालय किम जातम, न्यायालय में क्या हुआ? आचार्य बताते हैं फिर, न्यायालय न्यायाधीशेन, न्यायालय में न्यायाधीश के द्वारा तस्य आयुषो, उनकी आयु कम उम्र की थी, पंद्रह वर्ष के थे, तो आयु के गणना अनुसारम, आयु के अनुसार पंचदश वेत प्रहारे सह दंडितः, पंद्रह वेत मतलब कोड़ों का उनको दंड दिया गया। विभु फिर पूछता है, दंड काले चंद्रशेखर से का प्रतिक्रिया अभवत, दंड काल के समय चंद्रशेखर की क्या प्रतिक्रिया हुई? तो आचार्य बताते हैं फिर, प्रथम तो चंद्रशेखर न्यायाधीशयो संवादम शृणुतः, पहले चंद्रशेखर और न्यायाधीश के बीच में क्या वार्तालाप हुई, संवाद हुआ, वह सुनो। न्यायाधीश पूछ रहे हैं, किम तव नाम, तुम्हारा नाम क्या है? तो चंद्रशेखर बोलते हैं आज़ाद। न्यायाधीश पूछते हैं, किम तव पितु नाम, तुम्हारे पिता का नाम क्या है? तो चंद्रशेखर कहते हैं स्वाधीन, मतलब स्वतंत्रता। न्यायाधीश पूछते हैं, कुत्र तव गृहम, तुम्हारा घर कहाँ है? तो चंद्रशेखर कहते हैं कारागार, मतलब जेल। पीयूष बोलते हैं, फिर क्या हुआ? तो आचार्य बता रहे हैं, ततस्तु वेत प्रहारे, उसके बाद वेत जो कोड़े पड़े उनके ऊपर, चंद्रशेखर मूर्छा पर्यंत, जब तक वह मूर्छित नहीं हुए तब तक जयतु भारतम इति उच्चे अघोषयत, जयतु भारत का नारा वह लगाते रहे। तस्मात् कालादेव, तब से ही सह आज़ाद चंद्रशेखर इति नामना प्रसिद्धः, तभी से वह आज़ाद चंद्रशेखर के नाम से प्रसिद्ध हुए।
रमा, स्वतंत्रताये सह किम कृतवान? स्वतंत्रता के लिए उन्होंने क्या किया? तो आचार्य बता रहे हैं फिर, तेन हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी, उनके द्वारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी इस प्रकार की स्वाधीनता सैनिका नाम स्वाधीनता सैनिकों का एक संगठनम कृतम, एक संगठन बनाया गया। तस्मिन संगठने, उस संगठन में भगत सिंह, राजगुरु, बटुकेश्वर, शिवराम, सुखदेव आदि कई क्रांतिकारी तस्य सहायका भवन उनके सहायक हुए। काकोरी साइमन कमीशन केंद्रीय असेंबली मध्य, काकोरी साइमन कमीशन केंद्रीय असेंबली के बीच में आग्नेय अस्त्र मतलब बम, आग्नेय अस्त्र किसको कहते हैं? बम को कहते हैं। प्रेक्षणादिषु फेंकने में सह शिरोमणि वह सर्वप्रथम थे। उस असेंबली में उन्होंने ही सबसे पहले बम फेंका था। प्रिया, कह तस्य आदर्श, उनका आदर्श क्या था? तो आचार्य कहते हैं देशभक्ति, देशभक्ति उनका आदर्श था। अपि च तस्य जनकस्य सहाया सहायार्थम, उन्होंने अपने पिता की सहायता के लिए मित्रे प्रदत्त धनम अपि, मित्रों से मिला हुआ धन सह क्रांतिकार्येषु व्ययं कृतवान्, क्रांतिकारियों में ही व्यय कर दिया। विभु कथम कदा च तस्य बलिदानम अभवत्, कब और कैसे उनका बलिदान हुआ? तो आचार्य बता रहे हैं फरवरी मासस्य सप्तविंशतितमे दिनांके, फरवरी महीने की 27 दिनांक को 1931 ख्रीस्ताब्दे 1931 शताब्दी में इलाहाबाद नगर के प्रयाग नगर में जिसको कहा जाता है आज़ाद उद्यान, उद्यानम मतलब अल्फ्रेड पार्क में इति स्थाने आंग्ल गुप्त चरणाधीक्षणेन मतलब इंग्लैंड के गुप्त, इंग्लैंड के अधिकारी नॉट बाबरेन, नॉट बाबर नाम था जिसका, उसके गोली का भी, उसके गोली के द्वारा युद्ध चल रहा था, गोलियों से उनका युद्ध हो रहा था। तदा यदा आत्मनम, जब उन्होंने अपने आप को असहाय, असहायम, जब उन्होंने अपने आप को असहाय माना, अ, अ, अमन्यतः असहाय माना, तदा निग्रह भयात, तब निग्रह मतलब पकड़े जाने के भय से स्वहस्तने अपने ही हाथों के द्वारा स्वकीय मस्तके अपने ही माथे पर गोलिका प्रहारेण गोली के प्रहार से सह वीरगति प्राप्नोद, वह वीरगति को प्राप्त हो गए। ओके बच्चों, अब मैंने ये एक बार आपको संस्कृत हिंदी में एक्सप्लेन किया है, अब मैं आपको एक बार हिंदी में समझा देती हूँ।
आचार्य कक्षा में प्रवेश करते हैं। आचार्य पूछते हैं, हे रमा, कल कौन सी दिनांक है? रमा पूछती हैं, बोलती हैं, कल आने वाले कल में जुलाई महीने की तेईस दिनांक है। आचार्य, जुलाई महीने की तेईस दिनांक किस लिए प्रसिद्ध है? तो प्रिया पूछती हैं, इस दिनांक में ही आचार्य चंद्रशेखर की जयंती का उत्सव मनाया जाता है। आचार्य चंद्रशेखर का जन्म किस शताब्दी में हुआ? विभु, चंद्रशेखर का जन्म 1906 शताब्दी में हुआ। आचार्य, ठीक कहा आपने। रमा पूछती हैं फिर, हे आचार्य, चंद्रशेखर का जन्म कहाँ हुआ? तो आचार्य बता रहे हैं, चंद्रशेखर का जन्म मध्य प्रदेश में अलीराजपुर मंडल के अंतर्गत भावरा नामक गांव में हुआ। प्रिया, हे आचार्य, उनके माता पिता कौन थे? तो आचार्य बोलते हैं, सीताराम तिवारी उनके पिता थे और जगरानी देवी उनकी माता थी। विभु, उनका अध्ययन कहाँ हुआ? तो आचार्य बताते हैं, वाराणसी के एक संस्कृत विद्यालय में उनका अध्ययन हुआ। वह संस्कृत से बहुत, उनको बहुत संस्कृत बहुत प्रिय थी। सभी आश्चर्य से पूछते हैं कि उनको संस्कृत प्रिय थी। पीयूष बोलते हैं, फिर उसके बाद क्या हुआ? तो आचार्य बोलते हैं, वाराणसी में संस्कृत विद्यालय में अध्ययन करते हुए उन्होंने पंद्रह वर्ष की उम्र में ही चंद्रशेखर स्वतंत्रता आंदोलन में प्रवेश कर गए। अंग्रेजों द्वारा स्वाधीनता आंदोलनकारियों के दमन काल के समय उन्होंने पत्थर के एक टुकड़े से एक रक्षक पर प्रहार किया था। रमा बोलती हैं, फिर क्या हुआ? तो आचार्य बोलते हैं कि उसके बाद प्रहरी ने, द्वारपाल ने उसको, उनको पकड़ा और न्यायालय में प्रस्तुत किया। प्रिया पूछती हैं, फिर न्यायालय में क्या हुआ? आचार्य बताते हैं, न्यायालय में न्यायाधीश के द्वारा उनके आयु के गणना अनुसार पंद्रह कोड़ों का दंड दिया गया। विभू फिर बोलता है, दंड काल में चंद्रशेखर की क्या प्रतिक्रिया हुई? आचार्य, पहले चंद्रशेखर और न्यायाधीश के बीच में जो वार्तालाप हुई वह सुनो। न्यायाधीश पूछते हैं, तुम्हारा क्या नाम है? चंद्रशेखर आज़ाद बताते हैं। न्यायाधीश, तुम्हारे पिता का नाम क्या है? चंद्रशेखर स्वाधीन बताते हैं, स्वतंत्रता बताते हैं। न्यायाधीश पूछते हैं, तुम कहाँ, तुम्हारा घर कहाँ है? चंद्रशेखर बोलते हैं, जेल। पीयूष पता पूछते हैं फिर कि उसके बाद क्या हुआ? तो आचार्य बता रहे हैं कि उसके बाद कोड़ों के प्रहार से चंद्रशेखर मूर्छा होने तक जय तु भारत इस प्रकार का ऊंचा नारा वह लगाते रहे। तब से ही, उसी समय से ही कालदेव मतलब उसी समय से ही वह आज़ाद चंद्रशेखर के नाम से प्रसिद्ध हुए। रमा पूछती हैं फिर स्वतंत्रता के लिए उन्होंने क्या किया? तो आचार्य बता रहे हैं, उनके द्वारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन आर्मी इस प्रकार की स्वाधीनता सैनिकों का एक संगठन बनाया गया। उस संगठन में भगत सिंह, राजगुरु, बटुकेश्वर, शिवराम, सुखदेव आदि अनेक क्रांतिकारी उनके सहायक हुए। काकोरी साइमन कमीशन केंद्रीय असेंबली के बीच बम फेंकने में वह शिरोमणि थे, प्रथम थे। प्रिया पूछती हैं, उनका आदर्श क्या था? तो आचार्य बता रहे हैं, देशभक्ति उनका आदर्श था। उन्होंने अपने पिता की सहायता के लिए मित्रों के द्वारा दिया गया धन भी उन्होंने क्रांति के कार्यों में व्यय कर दिया। विभु पूछते हैं, कब और कैसे उनका बलिदान हुआ? तो आचार्य बता रहे हैं, फरवरी महीने की 27 दिनांक को 1931 शताब्दी में इलाहाबाद नगर के अल्फ्रेड पार्क, जिसको आज़ाद उद्यान कहते हैं, इस स्थान पर अंग्रेज़ों के अध्य अंग्रेज़ों के गवर्नर नॉट बाबर के साथ उनका युद्ध चल रहा था। उस युद्ध में जब उन्होंने अपने आप को असहाय माना, तब पकड़े जाने के भय से अपने ही हाथों के द्वारा अपने ही मस्तक पर गोली के प्रहार से वह वीर गति को प्राप्त हो गए। ओके बच्चों, thank you.